Hello friend, welcome to study news. Uttar Pradesh सरकार ने शुक्रवार को उत्तर प्रदेश की जनसंख्या को कंट्रोल करने के लिए विधेयक का पहला मसौदा जारी किया है। इस विधेयक यानी बिल में परिवार में दो बच्चों या उससे कम तक सीमित रहने वाले परिवार के माता-पिता को कई तरह की सुविधाएँ देने का प्रावधान है और जिन माता-पिता के दो से अधिक बच्चे हैं उन्हें कई सरकारी सुविधाओं से वंचित होना पड़ेगा। तो जानते हैं इस पूरे बिल के बारे में। So let us start. Uttar Pradesh की योगी आदित्यनाथ की सरकार ने उत्तर प्रदेश जनसंख्या बिल का ड्राफ्ट तैयार किया है और इस ड्राफ्ट में उत्तर प्रदेश में Population कंट्रोल करने के लिए कानूनी उपायों के रास्ते सुझाए हैं। यूपी सरकार ने कहा है कि सरकार 2021 से 2030 के लिए जनसंख्या नीति लाएगी, जिसकी घोषणा विश्व जनसंख्या दिवस यानी 11 जुलाई को की जाएगी। बिल में दो बच्चों का मापदंड पेश किया गया है, जिसका पालन न करने पर उस परिवार को राज्य प्रायोजित कल्याणकारी योजनाओं का लाभ लेने और सब्सिडी प्राप्त करने से वंचित कर दिया जाएगा। और जिन माता-पिता के दो या उससे कम बच्चे हैं उन्हें कई सरकारी सुविधाएँ दी जाएँगी। इस बिल के जरिए उत्तर प्रदेश में जनसंख्या को नियंत्रण करने में मदद मिलेगी। नई जनसंख्या नीति के अनुसार यदि माता-पिता के दो बच्चे हैं और अभिभावक सरकारी नौकरी करते हैं तो उन्हें उन्हें अतिरिक्त इंक्रीमेंट, प्रमोशन, सरकारी आवासीय योजनाओं में छूट जैसी कई सुविधाएँ मिल सकती हैं। और जिन माता-पिता के पास सरकारी नौकरी नहीं है और उनके पास दो बच्चे हैं तो उन्हें पानी bill, house tax, home loan में छूट मिल सकती है। जिन माता-पिता के पास केवल एक बच्चे हैं उन्हें अपने बच्चे के लिए 20 वर्ष तक फ्री में इलाज, शिक्षा मिल सकती है और सरकारी सुविधाएँ कई तरह की मिलेंगी। उन्हें सरकारी नौकरियों के लिए प्राथमिकता मिल सकती है। परिवार यदि गरीबी रेखा के नीचे है तो उन्हें अपने बच्चे के लिए, यदि वो लड़का है तो अस्सी हज़ार रुपये और लड़की है तो एक लाख रुपए एक साथ मिल सकते हैं। और एक से ज़्यादा शादियाँ करने पर व्यक्ति के पास सभी पत्नियों से मिलाकर दो से अधिक बच्चे हैं तो उसे भी सरकारी सुविधाओं से वंचित किया जाएगा। और यही चीज़ महिला के साथ है, यदि उसने भी एक से ज़्यादा शादियाँ की हैं और मिलाकर दो से अधिक बच्चे हैं तो उसे भी सरकारी सुविधाओं से, से वंचित रहना पड़ेगा।
दो से ज़्यादा बच्चे के माता पिता सरकारी नौकरी का आवेदन नहीं कर पाएँगे और प्रमोशन का मौका भी नहीं मिल पाएगा। इन लोगों को लगभग सतहत्तर सरकारी योजनाओं व अनुदान का लाभ नहीं मिलेगा और साथ ही स्थानीय निकाय चुनाव नहीं लड़ पाएँगे। एक बच्चे की नीति अपनाने वाले माता पिता को कई तरह की सुविधाएँ मिलेंगी। जॉब से जुड़ी, लोन से जुड़ी और कई योजनाओं में छूट मिल सकती है। तो ये थी UP population control bill 2021 के बारे में important information. So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.